हे एवरीवन, हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? तो गाइस, आपने फॉर्मूला नोट्स तो बहुत देखे होंगे, लेकिन आज जो फॉर्मूला नोट्स मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं for NCERT part two class twelfth, ये आप पहली बार देखेंगे और इस तरीके का फॉर्मूला आपने फिजिक्स में आज तक नहीं देखा होगा। माइंड मैप की शक्ल में फॉर्मूला नोट्स आपके लिए क्यूरेट किया है मैंने और लिटरली इसके लिए रातों को जागा हूं मैं। अभी कोई टाइम सुबह के पाँच बजे के आसपास है। रात भर में मैंने आपके लिए पूरा फॉर्मूला नोट्स तैयार किया है। आंखों में आपको थोड़ी नींद शायद दिख रही होगी, लेकिन जोश अभी भी पूरा हाई है और I hope आपका भी जोश बिल्कुल हाई होगा। ये फॉर्मूला नोट्स क्यों इंपॉर्टेंट है और कैसे आप इसमें बहुत जल्दी से अपना पूरा रिवीजन कर सकते हैं, पहले तो बेटा आप प्रॉमिस करिए कि इसको आप वायरल करेंगे। ये फॉर्मूला नोट्स जिस भी बच्चे के पास जाता है वो बहुत अच्छे से अपना प्रिपरेशन कर सकता है, बहुत जल्दी अपना रिवीजन कर सकता है। शेयरिंग is caring बच्चों, और ज्ञान जो है वो बांटने से बढ़ता ही है, राइट। इस फॉर्मूला नोट्स में कौन-कौन से चैप्टर्स हैं? तो रे ऑप्टिक्स है, वेव ऑप्टिक्स है, पूरा मॉडर्न फिजिक्स है और सेमीकंडक्टर्स है। खास बात क्या है इसकी, मैं आपको हमेशा कुछ नया देता हूं। We have done so many new things for you on this channel. हमने डीपीपी देना भी हमने सबसे पहले शुरू किया था बच्चों, फ्री में वो भी। मैंने आपको सबसे पहले शुरू किया था स्केड्यूल देना। यूट्यूब में आपको पहले कोई स्केड्यूल नहीं देता था कि अगर कोई कोर्स लॉन्च हो रहा है तो आपको पता नहीं होता था कब क्या होने वाला है। हमने आपको स्केड्यूल देना भी शुरू किया और आज हम आपको जो देने वाले बच्चों, this will definitely change the way you look at physics, you prepare physics. शुरू करते हैं रे ऑप्टिक्स में जो सबसे पहला टॉपिक है बच्चों, प्लेन मिरर। माइंड मैप की शक्ल में इसको प्रिपेयर कर दिया गया है। तो यहाँ पे आप देखेंगे प्लेन मिरर के जितने भी टॉपिक्स हैं, चाहे वो आपका नंबर ऑफ इमेजेस वाला फॉर्मूला हो, वो ऊपर लिखा हुआ है, वहां पे उसका डायग्राम भी बना हुआ है, right, you can see that. Velocity in plane mirror का फॉर्मूला भी है यहाँ पे। आपके पास deviation of plane mirror with diagram with explanation, इसका फॉर्मूला भी लिखा हुआ है। Then you have minimum height, कितना हाइट का मिरर रिक्वायर्ड होता है to see your full image, right, उसका फॉर्मूला एच बाई टू। मिरर को अगर थीटा रोटेट करेंगे तो रिफ्लेक्टेड रे टू थीटा रोटेट हो जाती है। अब बच्चों आपके पास बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है क्योंकि एक पेज में एक टॉपिक यहाँ पे फिनिश हो चुका है। इसका लिंक मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डलवा दूंगा। यहाँ पे मुझे आके आपको हर एक फॉर्मूला बताने की जरूरत नहीं है। मेरे ख्याल से अगर मैं आपको ये फॉर्मूला शीट दे दूं तो it is more helpful to you. बाकी आप अपना एक दो घंटा लगा के इसको अच्छे से खुद रिवाइज कर लेना, इंस्टीड ऑफ मैं आपको दो घंटे का सेशन दूं। अभी आप जितना कम सेशन देखेंगे, जितना ज़्यादा आप मेहनत करेंगे, सेल्फ स्टडी करेंगे, आपके लिए उतना ही अच्छा है। तो यहाँ पे मैं आपका बस पाँच मिनट और लूंगा, मैं थोड़ा सा एक आइडिया दे देता हूँ और क्या-क्या है इस फॉर्मूला शीट में और कैसे आपको रिवाइज करना है। और बच्चों लिटरली बहुत बहुत मेहनत लगी है। आप जब देखोगे तो आप थोड़ा फील भी कर पाओगे।
यार इस मेहनत को बेकार मत जाने देना, बहुत मेहनत करी है, नींद चैन सब त्याग दिया है इसके लिए, ताकि आपका लास्ट के टाइम पे बच्चों रिवीजन बहुत प्यारा हो जाए और फॉर्मूला नोट्स ऐसा हो जो आपको अपनी तरफ आकर्षित करे, है ना। तो देखते हैं आगे क्या है इसमें। ऐसे ही आप स्फेरिकल मिरर भी देखेंगे तो सारे फॉर्मूले यहाँ पे इंक्लूड कर दिए स्फेरिकल मिरर के। इसके बाद जो टॉपिक है वो रिफ्रैक्शन का है। बहुत सारे फॉर्मूले होते हैं रिफ्रैक्शन में। आप देखो एक पूरा का पूरा माइंड मैप बन के तैयार है। आप एफर्ट्स देख रहे हैं यहाँ पे, पूरा का पूरा माइंड मैप बन के तैयार है, चाहे वो स्नेल्स लॉ हो। बस आपको जूम करना है थोड़ा सा, अगर कोई चीज़ पढ़ने में आपको दिक्कत हो रही है, वैसे तो सारा कुछ क्लियरली दिखेगा, बट इसमें जूम करोगे सारा एचडी में, बिल्कुल भी आपका पिक्सेलेट नहीं होगी इमेज, बहुत हाई क्वालिटी में है, and you can zoom and you can already see it, right. तो इसके सारे फॉर्मूले हो गए रिफ्रैक्शन के। Then you have spherical refraction, जो थोड़ा सा बड़ा टॉपिक होता है या जो थोड़ा अलग सा टॉपिक होता है वो अलग से भी लिखा हुआ है। Then you have पूरा का पूरा लेंस, लेंस के सारे फॉर्मूले यहाँ पे इंक्लूडेड हैं, including cutting of lens, combination of lens, silvering of lens, everything is there, right. Prism हो गया बच्चों, यहाँ पे पूरा प्रिज्म आ गया। ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट से आपको डर लगता था, अब नहीं लगेगा। ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट में सिंपल माइक्रोस्कोप हो, चाहे कंपाउंड माइक्रोस्कोप हो, चाहे टेलीस्कोप हो, चाहे रिजॉल्विंग पावर हो, इधर रिजॉल्विंग पावर भी है। और इनके मैंने डायग्राम्स भी ऐड कर दिए हैं। ये वो डायग्राम है जो मैं आपको पढ़ाता था, जहाँ पे ट्यूब लेंथ वगैरह भी मैंने आपको सिखाई थी, तो थोड़ा रिवीजन करने में आसानी रहेगी अगर सामने डायग्राम भी रहेगा। तो ये माइक्रोस्कोप का डायग्राम, ये टेलीस्कोप का डायग्राम। उसके बाद बच्चों आपका वेव ऑप्टिक्स शुरू हो जाता है। वेव ऑप्टिक्स में भी टॉपिक वाइज पहले हम इंटरफेरेंस, इंटरफेरेंस आपको पढ़ा दिया यहाँ पे। Then you have table, table के फॉर्म में आपको कंस्ट्रक्टिव डिस्ट्रक्टिव का सारा डिफरेंस देख पा रहे हैं आप effort, right. It takes time, ऐसा नहीं है कि आसानी से हो जाता है, और एक एक चीज लिखी हुई है यहाँ पे। ये सारी चीजें सारी कंडीशन के साथ कि डेल्टा एक्स कितना होता है, डेल्टा फाई कितना होता है, what is the value of cos phi अगर आपको कंस्ट्रक्टिव चाहिए, अगर आपको डिस्ट्रक्टिव चाहिए। कंस्ट्रक्टिव डिस्ट्रक्टिव के बाद आपका Y D S C, Young's double slit experiment, थोड़ा बड़ा टॉपिक है बट एक पेज में पूरा खत्म, एक पेज में बेटा सारे फॉर्मूले, चाहे मैक्सिमा का कंडीशन हो, चाहे मिनिमा का कंडीशन हो, चाहे फ्रिंज कैसा बनता है पैटर्न उसकी बात कर लें आप, चाहे आप शिफ्ट की बात कर लें, जब एक ट्रांसपेरेंट फिल्म सामने रख देते हैं याद है, तो फ्रिंज पैटर्न थोड़ा ऊपर चला जाता है, कितना शिफ्ट हो जाएगा वो भी लिखा हुआ है, फ्रिंज विड्थ लिखा हुआ है, मैक्सिमा पे इंटेंसिटी कितनी होगी, मिनिमा पे इंटेंसिटी कितनी होगी, विथ डायग्राम्स। आपने देखा डायग्राम्स जहां जहां पे जरूरत है आपको डायग्राम्स भी बना के दिए गए हैं, right. Then you have diffraction, again with diagram, जो भी फॉर्मूले इससे रिलेटेड होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट होता है बेटा ये वाला विड्थ ऑफ सेंट्रल मैक्सिमा, ये भी एडेड है। यहाँ पे आपको इसका डायग्राम भी दिया हुआ है कैसे बनते हैं इनके फ्रिंज पैटर्न्स, राइट। इसके अलावा बच्चों पोलराइजेशन आ गया, पोलराइजेशन में कैसे इंटेंसिटी चेंज होती है इसका फॉर्मूला हो गया, ब्रूस्टर लॉ हो गया, मैलस लॉ हो गया, ब्रूस्टर लॉ हो गया, तो पूरा वेव ऑप्टिक्स भी खत्म। बट यहाँ पे ये खत्म नहीं होता है क्योंकि पूरा एनसीईआरटी पार्ट टू है। शुरू में आप देखेंगे तो dual nature of radiation matter है, सारे फॉर्मूले dual nature of radiation matter के, चाहे वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट हो, चाहे वो मैटर वेव हो, इलेक्ट्रॉन का, प्रोटॉन का, अल्फा पार्टिकल का, डी ब्रॉगली वेवलेंथ हो, everything everything you have all the फॉर्मूले। इसको पढ़ लिया, हो गया तुम्हारा रिवीजन हो जाएगा सारे फॉर्मूले का। एटम्स का पूरा एक शीट, एटम्स के बाद बेटा एनर्जी लेवल्स अलग से, जो मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि एनर्जी लेवल आपको याद होने चाहिए कि एनर्जी डिफरेंस कितना है, कौन से लेवल की एनर्जी कितनी है, इसके लिए एक अलग से शीट डाली गई है, क्योंकि ये वैसे तो फॉर्मूला नहीं है, बट मैंने आपको बोला है अप टू एन बराबर फोर आपको याद होना चाहिए सारा एनर्जी लेवल। एक्साइटेशन एनर्जी का फॉर्मूला कुछ भी नहीं है, सिर्फ फाइनल माइनस इनिशियल करके आता है, है ना। Emission spectrum, everything is there बच्चों, everything is there. Nuclear physics भी है, न्यूक्लियाई है, रेडियो एक्टिविटी है, सेमीकंडक्टर्स है, सेमीकंडक्टर्स भी आपके लिए इंक्लूड कर दिया है। ट्रांजिस्टर का फॉर्मूला हो, चाहे आपका नॉर्मल सेमीकंडक्टर का मास एक्शन लॉ हो, चाहे आपकी कंडक्टिविटी का इक्वेशन हो, ये सब आपने पढ़ा है ना, कंडक्टिविटी का इक्वेशन सेमीकंडक्टर में। This formula note is so exhaustive yet so compact. बहुत कॉम्पैक्ट साइज में, बहुत कम पेजेस में ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन समाहित कर दी गई है। बहुत मेहनत लगी है, मेहनत रंग लानी चाहिए बच्चों, पढ़ाई करते रहो बहुत अच्छे से। एनसीईआरटी पार्ट वन का सारा फॉर्मूला डन एंड डस्टेड हो गया था दो दिन पहले। एनसीईआरटी पार्ट टू क्लास ट्वेल्थ आज खत्म। मैकेनिक्स का फॉर्मूला ऑलरेडी हो चुका है। इसी की तर्ज पे आप मुझे कमेंट करके बताना अगर आपको ये अच्छा लग रहा है, अगर आपको लग रहा है कि बहुत रिवॉल्यूशनरी चीज़ है, एकदम अलग ही चीज़ है, नेक्स्ट लेवल चीज़ है जो आपने फिजिक्स में आज तक तो नहीं देखी थी, कमेंट करके पक्का बताना बच्चों, तो मैं एनसीईआरटी पार्ट टू इलेवेंथ का भी बना के ऐसी ही एक अपलोड कर दूंगा, जहां पे थर्मल फिजिक्स रहेगा, जहां पे ग्रेविटेशन रहेगा, एसएचएम वेव रहेगा, माइंड मैप के फॉर्म में आ जाएगा। क्योंकि जब आप सारे फॉर्मूले एक साथ रिवाइज करते हैं ना, तो आपकी ग्रास्पिंग पावर बढ़ जाती है। और कुछ बच्चे चाहते हैं प्रिंट आउट निकालना कि सर हमें तो प्रिंट आउट निकाल के पढ़ना है, वो लोग इसका प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं, राइट। तो चलिए guys, that's it for today. ये छोटा सा सेशन था, इसमें बस मुझे आपको बताना था कि क्या ज़बरदस्त चीज़ आपके लिए बना दी गई है। अब कोई नहीं रोक सकता आपको नीट में सिलेक्शन से। फॉर्मूले सारे रिवाइज कर लो और कल से हम लोग प्रैक्टिस भी शुरू कर रहे हैं। लाइव आपका टेस्ट होगा बच्चों, दस क्वेश्चन होंगे, ओएमआर आपको फिल करना है, उसके बाद उसके दस क्वेश्चन की एनालिसिस होगी। ऐसे दस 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 करके टोटल पैंतालीस से पचास क्वेश्चन एक सेशन में करेंगे यूट्यूब के ऊपर। प्रैक्टिस भी कभी कमी नहीं रहेगी उसमें भी, राइट। तो चलिए अभी के लिए यहीं पे रोक देते हैं इस सेशन को। कमेंट करके पक्का बताना, लाइक कर देना और शेयर कर देना इसको। डिस्क्रिप्शन में ही इस पीडीएफ का आपको लिंक मिल जाएगा। ओके, चलिए bye bye guys, see you soon, God bless you all, best of luck, love you all. अच्छे से पढ़ाई करते रहो।